उजेन की तराना पुलिस में पांच घंटे में ही अपरहंट के आरुपियों को इंदोर से गिरफतार कर लिया। आरुपी ने बच्चों के माता-पिता से दो लाग की डिमांड की थी। ऑपरिशन मुसकान के तहट थाना तराना पुलिस ने पांच साल के बालक को पांच पर अपरात कायम किया गया था। उजेन पुलिस द्वारा 15-28 तक गुम एवं अपरहंट बालक बालिकाओं को ढूड़ने के लिए ऑपरिशन मुसकान संचालित किया जा रहा है। पुलिस टीम का गठन करततकाल परिजोनों से प्राप सूचना के आधार पर एवं साइबर से लुजेन से प्राप मुबाइल नमबरों की लोकेशन के आधार पर बालक रविराज एवं आरोपी माखन को इंदोर से ढूण निकाला। को परिजोनों के सुपरूत किया एवं आरोपी माखन को कपचे में लेकर आगे की कारवाही शुरू कर दी गई है। जो छोटा बच्चा है पांच वर्सका उसके दादा की तरफ से एक अखायर पंजीबित करी 363 में। क्योंकि उस समय तक हमारे पास के उल इतना का कि बच्चे का प्रण हुआ है। लेकिन बाद में जब हमने चश्मीजी साक्षी जो है बच्चे की दादी है। और उसके परजन चाचा जी थे। उनसे जब बात की पुलिस में। वारी टीम ने तरणा की टीम में बात की। तो उसमें 364A 364A IPC के कंटेंट भी आए। सब्सक्राइब तरणा यहीं तरणा और उनके साथ का टीम था उसमें पुरा इसमें लोकल मुख्विरी और जो मैनूर थी टेक्निकल सपोर्ट लेके हुए। इंदौर का पता तरणा के इंदौर में लेके गया। इंदौर में जब तरणा थाना अंतरगत बरगुंडी गाउं से कल पांच वर्ष के बच्चे का उसके घर से जब्रदस्ती अपरण किया गया। मामला बड़ा संगीन था। हमारी पूरी टीम ने तरणा एसज्जूपी ने और तरणा टीयर ने लगाता रिसमें एक्टिव रहके इसको फॉलो किया। मामला ये था कि एक व्यक्ति है माकन सिंग राजपूत जिसने पीडित के घर जाकर उसकी दादी से बच्चे के अबज में डिमांड की पैसे की दोलाख रुपे की और जब उन्होंने देने में अक्षमता जाहर की तो वहां से मोटर साइकल पर इसको अपरत करके लेगी पर इसमें आशंका है इंकार नहीं कर सकते तो वही साख्ष हम लोग खंगाल रहे हैं बच्चे को छोड़ने के